जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हिंदी के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, वृंदावन लाल वर्मा है ऐतिहासिक उपन्यासकार, मनोविश्लेषणात्मक उपन्यासकार, जासूसी उपन्यासकार, पौराणिक उपन्यासकार। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर। यहाँ पर क्या है राइट आंसर? आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। यहाँ पर ऐतिहासिक उपन्यासकार सही आंसर है, विकल्प नंबर 1। आपके लिए बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं। मेवाती बोली आती है किसके अंतर्गत आती है? क्वेश्चन नंबर 2 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो बताइए मेवाती बोली आती है किसके अंतर्गत आती है? सही आंसर है राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत, विकल्प नंबर 3 आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 3 पूछा है कि पंडिताई शब्द में प्रत्यय होगा, क्या होगा? कौन सा प्रत्यय होगा पंडिताई शब्द में? ई, आई, ताई या फिर इताई। सही आंसर है आई आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर 2 सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 4 पूछा है, क्या है देखिए, यथा स्थान पद में समास कौन सा है? यथा स्थान पद में अव्ययीभाव, द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व। 4 का सही आंसर है आपका अव्ययीभाव, विकल्प नंबर 1 सही आंसर होगा। ये इसमें समास है, बिल्कुल सही आंसर बताया। पक्षी शब्द का पर्यायवाची बताना है। क्वेश्चन नंबर 5 में आपका क्या होगा? ध्वज, खग या फिर अंडज, उक्त सभी। पक्षी शब्द का पर्यायवाची बताना है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर उक्त सभी राइट आंसर होगा डी, ध्वज, खग, अंडज, ये जो है सभी पक्षी शब्द का पर्यायवाची माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 6 क्या पूछा है तो देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 6 है, स्वारथ सुकृत ना स्प्रम वृथा देखी बेहंग बेचारी, बाज पराए पानी परी तू पछीन न मारी। पंक्ति में आपके लिए बताना है कौन सा अलंकार है। इसमें आपके लिए अलंकार का चयन करना है, उपमा, अनुयुक्ति, विशेषोक्ति, विशेषोक्ति या अतिशयोक्ति। तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, इसमें अलंकार पूछा है तो अनुयोक्ति अलंकार होगा, विकल्प नंबर 2 राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 7 पूछा है, शशि का विलोम क्या होगा? तरणी, दिवस, तारे, गगन।
क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर है तरणी, विकल्प नंबर 1 आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 पूछा है, गोपियां यहीं श्री कृष्ण से मिला करती थीं वाक्य है किस प्रकार का? स्थान बोधक, विनम्रता पूर्वक, विनम्रता सूचक संरचना या दिशा बोधक संरचना या विधि सूचक संरचना। तो ये आपके लिए बताना है। तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर है, स्थान बोधक संरचना वाक्य माना जाता है, विकल्प नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 9 पूछा है, निष्कपट में संधि कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 9 का राइट आंसर बताइए। गुण स्वर संधि, यण स्वर संधि, व्यंजन संधि या विसर्ग संधि। 9 का राइट आंसर है विसर्ग संधि आपका सही आंसर है, यानी कि विकल्प नंबर 4 आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 पूछा है, रतलाम जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है? रतलाम जिले में निवाड़ी, बघेली, बुंदेली या मालवी कौन सी बोली जाती है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर मालवी बोली जाती है, मालवी आपका राइट आंसर रतलाम में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो 11 है, नदी शब्द का अर्थ नहीं है, नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 में नहीं है, तो आपका सही आंसर है नदी शब्द का अर्थ नहीं है निर्झर, आपका विकल्प नंबर 3 सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 12 आपका यहाँ पर पूछा है, नेबुला का हिंदी परिभाषिक शब्द क्या होता है? तो क्वेश्चन नंबर आपका 12 है और 12 का सही आंसर है आपका राइट आंसर है निहारिका। निहारिका यानी कि विकल्प नंबर 2 आपका राइट आंसर है, निहारिका बिल्कुल सही आंसर है। ऋण शब्द है ये किस प्रकार का शब्द है? संकर, तत्सम, तद्भव, देशज। तो क्वेश्चन नंबर 13 है और 13 का सही आंसर आपका बिल्कुल सही आंसर है, ये माना जाता है तत्सम शब्द, तो विकल्प नंबर 2 राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 14 पूछा है, अब तब करना मुहावरे का आशय क्या होगा? आजकल करना, टाल मटोल करना, बहाना करना, उपरोक्त सभी। 14 का सही आंसर बताना है। अब तब करना मुहावरे का आशय है उपरोक्त सभी, यानी कि आजकल करना, टाल मटोल करना, बहाना बनाना, ये जो है सभी ये जो है इस मुहावरे के अर्थ माने जाएंगे, बिल्कुल सही। मध्य प्रदेश से प्रकाशित साप्ताहिक पत्रिका कौन सी है? समागम है, दलित साहित्य है, नया ज्ञानोदय है, दस्तावेज है। तो 15 का सही आंसर बताना है, तो 15 का सही आंसर है समागम, यानी कि विकल्प नंबर 1 सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 16 क्या पूछा है देखिए, ज्ञान मंडल बृहत हिंदी कोश में लगभग 1,50,000 शब्द हैं, वाक्य है, ये किस प्रकार का वाक्य? आज्ञा सूचक वाक्य है, इच्छावाचक वाक्य है या विधानवाचक वाक्य है, संकेतार्थक वाक्य है। राइट आंसर होगा आपका विधानवाचक वाक्य, यानी कि विकल्प नंबर 3 आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 17 पूछा है कि निम्नलिखित में विलोम शब्द युग्म नहीं है, नहीं है पूछा है आपसे, तो नहीं में कौन सा होगा 17 का सही आंसर?
विलोम शब्द युग्म नहीं है, तो मुक्ति विमुक्ति आपका सही आंसर होगा, विकल्प नंबर 1 राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। यहाँ पर अपन क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर सभी लोग बताइए। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? कोयल का कंठ सबसे मधुरतम है, मोहन और रीता दोनों तैर रहे हैं, उसके अंदर कई दोष हैं, आकाश बहुत उच्च है। तो 18 का राइट आंसर बताना है, मोहन और रीता दोनों तैर रहे हैं, ये शुद्ध वाक्य हो जाएगा, तो विकल्प नंबर आपका 2 यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में शुद्ध शब्द कौन सा है? उपरोक्त, आह्लाद, उन्नति, कृत्य, कृत्य, कृत्य। उपरोक्त में से आपको बताना है यहाँ पर जो है कौन सा शुद्ध शब्द है, चयन करना है 19 में। तो बता दें आपके लिए हम यहाँ पर जो यहाँ पर उपरोक्त है वह आपका सही आंसर होगा, उपरोक्त, उपर्युक्त राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 20 है और जिसका आंसर आपके लिए कमेंट में बताना होता है, इसका आंसर कमेंट में आप जरूर बताएं। निम्नलिखित में समुच्चरित भिन्नार्थक शब्द युग्म में नहीं है, नहीं पूछा है आपसे। क्वेश्चन नंबर आपका 20 है और आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब, वीडियो को कर लें लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।